नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है R D H sir YouTube channel पर और मेरा नाम राजेश डी हजारे है और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ हमेशा की तरह Kon Honar Crorepati का जो रजिस्ट्रेशन के लिए नया सवाल आ चुका है। आज चार मार्च दो हज़ार बाईस को पूछा गया जो सवाल है, रात के बारह बजे जो सवाल पूछा गया था और इसका उत्तर आपको जो भी अब सवाल आएगा उसका उत्तर जो है ग्यारह बज के उनसठ मिनट उनसठ सेकेंड तक आपको देना है। और ये सवाल नंबर है दस, यानी कि दसवां सवाल है, Kon Honar Crorepati Sony Marathi का जो शो है KBC या कौन बनेगा करोड़पति का मराठी वर्जन, तो उसके रजिस्ट्रेशन के लिए सवाल है चौदह में से दसवां सवाल। तो दोस्तों आज पाँच मार्च दो हज़ार सॉरी आज चार मार्च दो हज़ार बाईस के प्रश्न का उत्तर देने के लिए आपके पास दो रास्ते हैं। अगर आपने अब तक कोई भी उत्तर नहीं दिया है तो आप मिस कॉल के माध्यम से उत्तर दे सकते हैं। मिस कॉल के लिए नंबर और बाकी पूरी जानकारी डिस्क्रिप्शन में, और साथों साथ हमारी जो पहली वीडियो थी कि इस शो में रजिस्टर करने के लिए किस तरीके से प्रक्रिया है उसके बारे में तेईस फरवरी को डाली गई वीडियो, उसमें सब जानकारी दी हुई है। साथों साथ दूसरा जो तरीका है वो है, अगर आप एक प्रश्न से ज़्यादा उत्तर अगर देना चाहते हो तो आपके पास फिर ऑप्शन बचता है Sony Liv एप्लीकेशन से उत्तर देने का। तो Sony Liv एप्लीकेशन पर रजिस्टर कैसे करना है उसके बारे में भी तेईस फरवरी को डाली गई वीडियो में पूरी जानकारी दी हुई है। अगर आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो को जरूर देखिएगा। और अब आज का प्रश्न देख यानी उत्तर देने के लिए आपको Sony Liv ऐप ओपन करना है, सर्च बॉक्स में Kon Honar Crorepati सर्च करना है और क्लिक करा, रजिस्टर करण्यासाठी क्लिक करा करके मराठी में लिखे हुए बैनर पे क्लिक करना है और ये जो ऐड के बाद में बैनर आएगा उस बैनर में से ये क्लिक here to register पे क्लिक करना है। आज का सवाल हम देख लेते हैं। आज का सवाल है, which of this Marathi plays is based on Pygmalion by George Bernard Shaw, या अर्थात George Bernard Shaw के द्वारा लिखित Pygmalion इस नाटक पर निम्न में से कौन सा मराठी नाटक आधारित है या उस पर रचा गया है, उसी पर से एडॉप्ट किया गया है, अगर हम लिटरेचर की लैंग्वेज में कहें तो। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शंस है Ti Phulrani, लग्नाची बेडी, कुलवधू और मोरूची मावशी। ये चार नाटकों के नाम है। और लकीली ये, क्योंकि ये प्रश्न का उत्तर मेरे पास मुझे आता है और सिर्फ आता ही नहीं बल्कि बहुत अच्छे से पता है, क्योंकि ये जो ओरिजिनल जो नाटक है जिस पर ये बुक, मतलब जिस बुक पर ये नाटक लिखी गई है, है करे पूछ रहा है, वो है Pygmalion, George Bernard Shaw की। और दोस्तों मैं आ, वैसे अगर मैं स्वयं क्योंकि मराठी नाटक पढ़ना देखना पसंद करता हूँ और बाय एजुकेशन मैं स्वयं इंग्लिश लिटरेचर का स्टूडेंट हूँ, इंग्लिश टीचर होने की वजह से भी, तो उसके वजह से मुझे Pygmalion के भी बारे में पता है और मराठी में स्वयं भी लिखता हूँ उसके वजह से, या मराठी में पढ़ता हूँ उसके वजह से उस पर जो नाटक लिखी गई है उसके बारे में भी अच्छी खासी जानकारी है। और अगर फ्रैंकली अगर मैं आपको कहूँ तो ये जो बुक है जिसके बारे जो इस प्रश्न का उत्तर है वो बुक मेरी अच्छी से पढ़ी हुई भी है। मैं वहाँ के एक दो कैरेक्टर्स मेरे फेवरेट कैरेक्टर भी है, तो उसकी पूरी जानकारी आपको मैं इस वीडियो में देना चाह रहा हूँ, ना कि सिर्फ उत्तर। अगर उत्तर सिर्फ देना हो तो यहाँ पे क्लिक करके उत्तर वीडियो ख़त्म कर सकता हूँ, परंतु जैसा कि आप जानते हैं हमारा उद्देश्य आपको सिर्फ पूछे गए प्रश्न का उत्तर देना नहीं, बल्कि अगर हमारे पास प्रश्न से संबंधित कोई भी जानकारी है या उत्तर से संबंधित कोई अतिरिक्त जानकारी है तो वह आपके साथ साझा करना है, ताकि आपके भी नॉलेज में थोड़ा बहुत वृद्धि हो, आपको नई नई जानकारी नई जानकारी मिले। और साथों साथ क्योंकि हमने देखे हैं कि लास्ट सीजन में कि हमारी एक्स्ट्रा में जो प्रश्न और उत्तर से संबंधित थोड़ा सा इररिलेटेड रहती थी, संबंधित नहीं रहती थी, परंतु उस जानकारी पर आधारित बाद में सवाल पूछे गए थे। तो करके मैं आपको बता दूं अब कि Pygmalion जो नाटक है दोस्तों, George Bernard Shaw बहुत प्रख्यात अंग्रेजी नाटककार हैं और उनकी उन्होंने काफ़ी सारी किताबें लिखी है, काफ़ी सारी नाटक वगैरह भी लिखे हैं, पर उसमें से जो Pygmalion जो नाटक है वो बहुत ही प्रख्यात नाटक है। George Bernard Shaw को Pygmalion नाटक के लिए ही जाना जाता है बोलेंगे तो भी अतिशयोक्ति नहीं होगी। और दूसरी बात यह कि ये जो Pygmalion नाटक है, इस Pygmalion नाटक को खुद इंग्लिश में ही काफ़ी सारी मतलब उस पर काफ़ी सारी चीज़ें मतलब उस पर आधारित नई नई चीज़ें लिखी गई विविध मतलब विभिन्न प्रकार के राइटर्स के द्वारा। उन्होंने इस Pygmalion नाटक नाम अगर आप सर्च करेंगे तो Pygmalion नाम से ही काफ़ी सारी नाटक आपको मिल जाएंगी, काफ़ी सारी किताबें आपको इंटरनेट पर मिल जाएगी। दूसरी बात ये कि इसकी काफ़ी सारे अनुवाद भी हुए अलग अलग भाषाओं में, तो वो एक है। उसके अलावा विभिन्न जो अन्य भाषा वाले मतलब अंग्रेजी के राइटर्स जो नहीं है, जो अन्य देशों के राइटर्स हैं, जैसे इनमें से जो जैसे पूछा गया है कि कौन सा मराठी नाटक, तो अन्य देशों के जो राइटर्स हैं उन्होंने भी Pygmalion नाम से ही अपने अपने भाषाओं में नाटक लिखे, या फिर Pygmalion पर आधारित यानी उस नाटक पर आधारित ओरिजिनल जो Pygmalion है George Bernard Shaw द्वारा लिखी हुई उस पर आधारित अपने भाषा में या अपने तरीके से उन्होंने कुछ लिखा है अपने अपने लैंग्वेजेस में। अब आते हैं इस प्रश्न पर, तो ये पूछ रहे हैं मराठी नाटक कौन सी है। तो दोस्तों इनमें से एक चीज़ आपको बता देता हूँ, इस नाटक पर फिल्में भी बन चुकी है, सिर्फ किताबें नहीं लिखी गई बल्कि अनुवाद मतलब सेम नाम से अलग अलग नाटक बनी, कुछ लोगों ने अनुवाद भी किए, कुछ लोगों ने उसी पर आधारित नई नई किताबें लिखी, वो एक सब चीज़ है। अब इनमें से जो ऑप्शंस है Ti Phulrani, लग्नाची बेडी, कुलवधू और मोरूची मावशी, इसमें से महाराष्ट्र के एक प्रख्यात नाटककार है, आपको पता होगा, नहीं पता होगा तो मैं नाम भी बताता हूँ, और उन उनकी एक और किताब के बारे में शायद इसी यही अब दस सवालों में ही है, जो आज दसवां सवाल है तो यही दस सवालों में से एक सवाल पूछा गया था व्यक्तिवल्ली के संबंध में। तो व्यक्तिवल्ली जो किताब के राइटर्स है, मैं राइटर है, मैंने कहा भी था Pu La Deshpande जी। तो Pu La Deshpande जो कि हमारे महाराष्ट्र के एकदम मतलब है, बिल्कुल हमारे महाराष्ट्र में प्रख्यात लेखक हो चुके हैं, प्रख्यात नाटककार हो चुके हैं, तो उन्होंने इस Pygmalion नाटक पर एक अपना अपनी भाषा में अर्थात मराठी में एक दूसरी एक किताब लेके, वो भी नाटक ही है, Ti Phulrani नाम की, मैं सीधे उत्तर ही बता रहा हूँ, Ti Phulrani नाम की नाटक लिखी थी और मैं स्वयं वो Ti Phulrani पढ़ चुका हूँ। मैं Pygmalion भी पढ़ा हूँ, पर Pygmalion मैं कंप्लीट नहीं कर पाया किसी कारणवश, पर Ti Phulrani जो नाटक है वो मैं पढ़ चुका हूँ लाइब्रेरी से किताब लेकर और पूरी कंप्लीट किताब पढ़ चुका हूँ। Ti Phulrani में Pu La Deshpande जी ने और एक कैरेक्टर भी है वहाँ पे, मंजूड़ा करके एक कैरेक्टर था। वो मंजूड़ा जो गांव की लेडी रहती है और उसकी लैंग्वेज थोड़ी सी क्या बोल सकते हैं, मतलब डायलेक्ट वाली बोली भाषा वाली जो लैंग्वेज होती है, गांव की लैंग्वेज, देहाती बोली जो होती है, उस बोली में वो लिखती है। और वो जब एजुकेटेड लोगों से जब मिलती है तो एजुकेटेड लोग उसकी बात का मजाक उड़ाते हैं, उसकी भाषा का मजाक उड़ाते हैं और, और फिर वो क्या बोल सकते हैं, एक तरीके से उसके बावजूद भी अपनी भाषा पर, अपनी कल्चर पर और अपनी जो उसकी रहन सहन है, अपने इस पर उसको एक स्वाभिमानी वो लेडी रहती है, मंजूश्री या मंजूड़ा। तो मंजू वो कैरेक्टर है। तो इसका उत्तर तो Ti Phulrani है। दूसरी बात अब ये कि हिंदी में इस पर एक मूवी भी आ चुकी है दोस्तों, उन्नीस सौ अस्सी में देवानंद जी ने वो मूवी में काम किया है, अभिनय किया है। उस मूवी का नाम है Man Pasand. वो मूवी मैं देख नहीं पाया, परंतु मुझे पता है कि वो भी क्योंकि Pygmalion पर बेस्ड है करके मुझे पता है कि एक Man Pasand नाम की मूवी है जो उन्नीस सौ अस्सी में शायद रिलीज हुई है और देवानंद जी ने अभिनय किया है। शायद कोई बंगाली राइटर होंगे, बासु वगैरह होंगे शायद, तो उन्होंने क्यों मतलब उस पर आधारित वो मूवी बनाए। अंग्रेजी में ही एक मूवी आई है, बहुत ही पुरानी है वैसे देखा जाए तो, मैं देखा तो नहीं हूँ पर वो भी मुझे एक पता है, वो है the fair my fair lady, sorry my fair lady, वो भी Pygmalion पर ही बेस्ड है, हॉलीवुड की है ये मूवी। और Man Pasand मैंने बताया हिंदी में, आ, मराठी में इस पर मूवी आई है कि नहीं पता नहीं, परंतु एक सीरियल आ रही थी जिस Sony Marathi चैनल पर आ, हमारा Kon Honar Crorepati का ये जो अपना शो आ रहा है अपना और हमारा, मतलब हम सब उसके बारे में बात कर रहे हैं, उस उद्देश्य से, उस दृष्टि से मैं बोल रहा हूँ हमारा। तो उसी Sony Marathi पर एक Ti Phulrani नाम से ही एक सीरियल आ रही थी, तो उस सीरियल में भी एक मंजूड़ा या मंजू नाम का एक कैरेक्टर है, तो वो भी Ti Phulrani नाटक जो Pu La Deshpande जी है, पुरुषोत्तम लक्ष्मण देशपांडे, जिनको हम प्यार से पु ल बोलते हैं या अंग्रेजी में जिनको पी एल देशपांडे जो है, तो उनको आ, मतलब उन्हीं की लिखी हुई नाटक जिसकी हम बात कर रहे हैं Ti Phulrani, उसी पर आधारित वह सीरियल भी है। तो दोस्तों I hope आपको Pygmalion के बारे में और Ti Phulrani के बारे में भी एक काफ़ी सारी एक पर्याप्त मात्रा में जानकारी पता चल गई होगी। अगर आपको जानकारी पसंद आ रही है तो जानकारी को एक लाइक तो बनता है बिल्कुल, जब बिना हमने कोई सर्च किए, जब मैं सिर्फ Pygmalion नाम देखकर सुनकर देखकर पढ़कर आपको इतनी जानकारी साझा कर रहा हूँ तो एक लाइक तो बनता है। और दोस्तों ऐसे ही आपको अगर अन्य और किताबों के अगर बारे में जानना हो, किताबों पढ़ने के आप अगर शौकीन हो, तो मैं एक वेबसाइट ज़रूर बताना चाहूँगा। आप हमारी website W W W dot R D H sir dot com इस वेबसाइट पर ज़रूर विजिट कीजिएगा। उस वेबसाइट में बुकलिसिस नाम की एक लेबल है, उस मतलब कैटेगरी है, वहाँ पे आपको काफ़ी सारी किताबों के रिव्यूज़ मिल जाएंगे और आप वो भी पढ़ सकते हो, आप किताबें खरीद भी सकते हो वहाँ दी हुई डायरेक्ट लिंक पर क्लिक करके। तो इस प्रश्न का उत्तर हम सबमिट कर देते हैं। Ti Phulrani को मैं सबमिट कर रहा हूँ और कंफर्म मुझे पता है कि Ti Phulrani ही इस प्रश्न का उत्तर है। सबमिट तो मैंने कर दिया, thank you का बैनर आना चाहिए परंतु वो आया नहीं है, पता नहीं क्यों। एक बार बैक ले लेंगे पर समय ज़्यादा जाएगा, एक बार बैक लेता हूँ। सबमिट हुआ या नहीं पता नहीं, अब बैक लेना भी रिस्की है वैसे तो, बैक लेना रिस्की है। Thank you का बैनर आना चाहिए था, मैंने सब मतलब सबमिट तो कर दिया उस बटन को, मतलब उस उत्तर को, परंतु सबमिट करने के बाद thank you का बैनर आया नहीं है। मैंने बैक लिया हूँ, रिस्की है, पर फिर से क्लिक here पे क्लिक करते हैं। I hope नहीं, thank you का बैनर आ चुका है, इसका मतलब हमारा उत्तर सबमिट हो चुका था, इसका मतलब चलो ठीक है। तो दोस्तों I hope video थोड़ी लंबी हुई है क्योंकि मैंने एक जानकारी थोड़ी एक्स्ट्रा दिया हूँ और करके मुझे पता था कि आज की वीडियो दस बारह मिनट की होगी ही, तो पर जानकारी थोड़ी सी अच्छी है। अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, कुछ सवाल सुझाव है तो कमेंट कर सकते हो, वीडियो को शेयर कीजिए क्योंकि इस वीडियो में तो मैंने नॉलेज भी शेयर किया हो, तो जो भी आपके मराठी दोस्त है, हिंदी दोस्त है, उनके साथ आप शेयर कर सकते हो। और चैनल पर अगर आप नए हो तो R D H sir channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कीजिएगा दोस्तों, जिससे आपको हमारे पूरे वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे। Thank you so much यह वीडियो देखने के लिए। हम जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।